नमस्ते दोस्तों, आपका एक बार फिर स्वागत है आपके अपने चैनल Tourastic पर। और आज हम बात करेंगे भारत के मध्य प्रदेश के Mandsaur जिले में स्थित अष्टमुखी भगवान pashupatinath mandir के बारे में। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आप Mandsaur के रहवासी हैं तो अपने शहर के लिए वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि यह वीडियो देश दुनिया के कोने-कोने में जाए और दुनिया भर से लोग Mandsaur ट्रेवल करने आए, जिससे यहाँ का टूरिज्म और बढ़े। भगवान pashupatinath की प्रतिमा विश्व प्रसिद्ध है और इसकी कहानी अद्वितीय है। तो आइए जानते हैं इस मंदिर का इतिहास। पौराणिक कथाओं को माने तो एक उदा नाम का धोबी अपने कपड़े एक पत्थर के ऊपर धोता था। एक दिन सोते हुए उसे सपने में शिव दर्शन हुए और भगवान ने उससे कहा कि जिस पत्थर पर तू कपड़े धोता है वह मेरी एकमात्र अष्टमुखी प्रतिमा है। तब उस धोबी ने अगली सुबह लोगों को यह बात बताई और प्रतिमा को निकालने का प्रयास किया गया। मूर्ति इतनी विशालकाय और भारी थी कि सोलह बेलों की जोड़ी भी उसे खींचने में असमर्थ हो रही थी, पर लोगों की मदद से मूर्ति को निकाला गया। जब मूर्ति को नदी से दूर स्थापित करने के लिए ले जाया जा रहा था, तब एक निश्चित दूरी के बाद मूर्ति वहां से आगे ही नहीं हिली, मानो वो जिस शिवना मैया की कोख से निकली है उस नदी से दूर नहीं जाना चाह रही हो। इसके बाद कई साल तक मूर्ति की स्थापना संसाधनों के अभाव में नहीं हो पाई। कुछ समय बाद भागवताचार्य श्री श्री एक हज़ार आठ स्वामी प्रत्यक्षानंद जी द्वारा मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा की गई थी। वह बाद में ग्वालियर स्टेट की राजमाता श्री विजयाराजे सिंधिया द्वारा एक विशाल मंदिर का निर्माण करवाया गया एवं मंदिर शिखर पर स्वर्ण कलश को स्थापित किया गया। ऐसी ही मूर्ति नेपाल के काठमांडू में बागमती नदी के किनारे स्थित है। नेपाल स्थित प्रतिमा चारमुखी है, जबकि Mandsaur स्थित प्रतिमा अष्टमुखी है। Mandsaur की प्रतिमा में बाल्यावस्था, युवावस्था, अधेड़ावस्था व वृद्धावस्था के दर्शन होते हैं। इसमें चारों दिशाओं में एक के ऊपर एक दो शीर्ष हैं। प्रतिमा में गंगावतरण जैसी दिखाई देने वाली सफेद धारियां हैं, जबकि नेपाल की चारमुखी प्रतिमा थोड़ी अलग है। हर एक चेहरे पर छोटे उभरे हुए हाथ होते हैं, जिसके दाहिने हाथ में रुद्राक्ष की माला और दूसरे पर कमंडल होता है। साथ ही Mandsaur स्थित प्रतिमा की ऊंचाई लगभग 7.25 फीट है, जबकि काठमांडू की प्रतिमा की ऊंचाई एक मीटर के लगभग है। तो ये थी जानकारी pashupatinath mandir के बारे में। इसी तरह की वीडियोस के सबसे पहले नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें। साथ ही कमेंट करके हमें बताएं कि आप अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं।